नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICICI Pru future perfect इस पॉलिसी के बारे में। Basically ICICI Pru future perfect policy, ये पॉलिसी ट्रेडिशनल पॉलिसी है। मतलब इस पॉलिसी में आपको जो की फीचर्स दिए गए हैं या बेनिफिट्स, गारंटीड बेनिफिट्स आपको दिए जाते हैं, guaranteed maturity benefit, guaranteed addition and vested reversal bonus and term bonus. ये इस ये बोनस किस प्रकार काम करते हो और आपको इसका बेनिफिट कैसे उठा सकते हो और ये कैसे कैलकुलेशन होता है उसके बारे में बात करने वाले हैं। पहली बात, अगर आप ICICI आई प्रू का जो पॉलिसी है future perfect, अगर ये परचेस करना चाहते हैं तो परचेस करने से पहले इस वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखिए, क्योंकि इस पॉलिसी में जितने भी बेनिफिट्स दिए गए हैं जो कि आपको लेने से पहले ज़रूर पता करनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको अगर बात करूं, ये पॉलिसी अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो सबसे पहले आपको जो पहला ख्याल आता है इस पॉलिसी लेने से लिए लेने के लिए, तो आपको इसको इन्वेस्टमेंट कितना करना चाहिए। मिनिमम जो प्रीमियम आप पे कर सकते हैं इस पॉलिसी में फोर्टी थाउजेंड से लेके, ये डिपेंड करता है आप कितने साल का पॉलिसी का लिमिटेड पेमेंट ऑप्शन चूज़ किया है। मान लीजिए अगर आपने प्रीमियम पेमेंट टर्म, समझ लीजिए आपने प्रीमियम पेमेंट कितने साल आपको पैसा पे करना है, फाइव इयर्स का अगर पेमेंट पेमेंट टर्म आप अगर आपने चूज़ किया है और पॉलिसी का टर्म दस से पंद्रह साल के ग्रुप में आता है, उस केस में आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट फोर्टी थाउजेंड हो सकते हैं या उससे ज़्यादा भी आप कर सकते हो। सेवन टाइम्स प्रीमियम पे करने का आपको अगर चूज़ किया आपने सेवन टाइम पे करने के लिए, तो पॉलिसी का जो मिनिमम और मैक्सिमम जो टर्म होता है आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सक पाते हैं कि आप ट्वेल्व टू सेवनटीन ईयर्स में आप इन मिनिमम इन्वेस्टमेंट अठारह हज़ार रुपये होता है। वैसे आपका अगर limited payment tenth policy years का आता है, मतलब टेंथ दस साल आपको पे करना है और आपका पॉलिसी पंद्रह साल या बीस साल चलने वाला है, तो उसमें बारह हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट लगता है। इस प्रकार यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये पॉलिसी का लिमिटेड पेमेंट कितने साल आपको पैसा देना है और ये जो है यहाँ पे कितने साल आपको ये पॉलिसी चलाना है, ये कॉलम में आता है, ठीक है। और जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ से लेके यहाँ पे देख पा रहे हैं आठ हज़ार चार सौ से लेके फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो। ये इससे ज़्यादा हो सकता है, यहाँ पे सिर्फ मिनिमम प्रीमियम यहाँ पे कैलकुलेट किया गया है। मैक्सिमम एज एट एंट्री, मतलब ये कौन कौन आदमी पॉलिसी खरीद सकता है डे वन से, मतलब जो एक दिन का भी अगर बेटा है आपका या बेटी है तो उनके लिए भी आप ले सकते हो और मैक्सिमम एज पचपन साल होती है। तो आप कौन से ग्रुप में आना चाहते हैं, अगर आपका एज फोर्टी फाइव से नीचे है तो आप ये ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, कोई भी ले सकते हो, ठीक है। ऐसे ग्रुप डिवाइड किए गए हैं।
ठीक है। मैच्योरिटी होने के बाद आपका जो उम्र होती है अठारह से साठ, मतलब सेवेंटी ईयर्स तक आपका सपोर्ट करता है। पहले इसमें सिक्सटी का maximum age at maturity. Minimum sum assured कितना ले सकते हो आप लाइफ कवर, चार लाख रुपए आप अगर लिमिटेड पे पाँच का लेते हो, मिनिमम होता है दोस्तों ये, ठीक है, ये मिनिमम इतना होता है, इससे ज़्यादा भी ले सकते हो। या फिर अगर आप सेवन टाइम पे करना चाहते हो तो आपका जो लाइफ कवर आपको वो देंगे, मतलब आपको मिनिमम लाइफ कवर इतना ऑफर करना पड़ता है one lakh eighty thousand rupees, ये minimum death benefit. Frequency payment क्या है, जैसे आप पॉलिसी एनरोल कर, करते हैं तो आपको मंथली के लिए, हाफ ईयरली के लिए, एनुअल के लिए इस प्रकार की सुविधा दी जाती है। अगर आप ये आप लेने के बाद कभी बीच में चेंज करना चाहते हैं फ्रीक्वेंसी, अगर आपने एनुअल लिया है उसको हाफ ईयरली करना चाहते हो कर सकते हो, मंथली करना चाहते हो भी कर सकते हो, क्वार्टरली इसमें सुविधा नहीं है। अभी हम की फीचर्स के बारे में बात करते हैं। ICICI Pru future perfect, इसमें आपको जो बेनिफिट दिए जाते हैं, saving with the comfort of guaranteed payments, ठीक है, ये आपको गारंटेड कुछ बोनसेस बेनिफिट दिए गए हैं। Guaranteed Maturity Benefit आपको मिलता है इसमें, गारंटेड आपको जो है एडिशन मिलता है, ठीक है, ये आपको guaranteed addition and wastage wastage bonus, ये मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैलकुलेशन होता है और क्या बेनिफिट आपको मिलता है। Plus terminal bonus, terminal bonus मतलब ये है जब पॉलिसी आपका एक्सपायर्ड हो जाता है, मतलब आपका पॉलिसी मैच्योरिटी हो जाएगा, तब Terminal bonus आपको दिए जाते हैं। पॉलिसी के दौरान आपको ये Terminal bonus नहीं मिलता है। जब आपका पॉलिसी मैच्योरिटी होगा तभी आपको ये बोनस मिलेगा, बीच में आप कैंसिल कर रहे हो तो ये बोनसेस आपको नहीं देते। इसमें और क्या सुविधा, फ्लेक्सिबिलिटी है, choose your premium term, premium payment frequency, sum assured on the death of death and the policy term as per your need. जैसे मैंने आपको बताया है आप कितने साल के लिए लेना चाहते हो और कितने साल का पॉलिसी ले सकते हैं, उसके लिए आपको फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे दी जाती है। इसमें आपको प्रोटेक्शन लाइफ कवर का मिलता है, टैक्स बेनिफिट आपको, आप जो भी प्रीमियम पे कर रहे हो एटीसी में आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है, और आपका पॉलिसी एक्सपायर जब हो जाएगा, मैच्योरिटी हो जाएगा, उसका अंडर टेन टेन डी सेक्शन में आपको उसका टैक्स बेनिफिट आप उठा उठा सकते हो। अभी हम बात करना चाहेंगे जो कि इस पॉलिसी में आपको Guaranteed Maturity Benefit दिए जा रहे हैं, जो कि गारंटेड बेनिफिट आपको मिल रहे हैं, वो कौन से कौन से बेनिफिट है। पहला जो गारंटेड बेनिफिट आपको मिल रहा है Guaranteed Maturity Benefit, ये बेनिफिट वो बेनिफिट होता है, ये फिक्स बेनिफिट होता है। जब पॉलिसी आप एनरोल करते हैं तभी आपको ये फिक्स वैल्यू जो होता है आपको दिया जाता है। अगर आप चाहें तो इस एग्जांपल में आप दे सकते हैं। मैं ऑनलाइन पे यहाँ पे अगर जाऊँ कैलकुलेट करके, अगर आप Guaranteed Maturity Benefit अगर मुझे कैलकुलेट करना है, क्योंकि ये बेस्ड ऑन आपका एज, आप कितने साल का पॉलिसी ले रहे हो, कितने साल तक आपको प्रीमियम पेमेंट टर्म कितना रखा है आपने, वो बेसिकली इसके ऊपर कैलकुलेट किया जाता है। तो एग्जांपल के लिए मैं आपको यहाँ पे, मैं यहाँ पे five payment limited payment option में फाइव पेमेंट का लिया है मैंने। मेरा जो प्रीमियम है ईयरली इंस्टॉलमेंट है और पॉलिसी जो टोटल होता है दस साल का पॉलिसी है, पाँच साल पे करना है। कितना अमाउंट पे करना है? मुझे पचास हज़ार रुपये हर साल पे करना है। तो आप देख सकते हैं मुझे लाइफ कवर उन्होंने दिया है, ठीक है। मैं अगर पाँच साल पे कर रहा हूँ, ठीक है, तो पाँच साल में कितना अमाउंट पे कर रहा हूँ, मैं ढाई लाख रुपए पे कर रहा हूँ। तो ये वो मुझे जो लाइफ कवर मिल रहा है यहाँ पे eight point four lakh rupees का लाइफ कवर मिल रहा है। प्रीमियम यहाँ पे पचास हज़ार रुपये, फ्रीक्वेंसी ईयरली और payment policy premium term is five years, ठीक है। तो यहाँ पे कैलकुलेट अगर मैं करता हूँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। आप इसमें देखिए बेनिफिट इसमें क्या कैलकुलेशन किया है, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे जो बेनिफिट आपको मिल रहा है, देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे बेनिफिट्स यहाँ पे मैं समझा देता हूँ आपको। स्नैपशॉट ऑफ या प्लान, तो मैंने आपको बताया कि पचास हज़ार रुपये का पॉलिसी का एनुअल प्रीमियम, मेरी एज थर्टी ईयर्स है, ठीक है, मैं थर्टी ईयर्स का पॉलिसी, मेरी एज थर्टी ईयर्स है, ठीक है। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप टोटल गारंटेड बेनिफिट वो आ, ये मुझे दे रहे हैं, ठीक है, टोटल इतना मिल रहा है, ठीक है। इसमें बोनसेस और आपका Terminal bonus ये आपका मिला के आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ गारंटेड जो मैच्योरिटी बेनिफिट आपको इस प्लान में वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ये आप टेबल में देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका जो अमाउंट है यहाँ पे गारंटेड, सॉरी, ठीक है, आपका सम एश्योर्ड, ठीक है, डेथ पॉलिसी तो वो नहीं है, ठीक है। ये देखिए आपका सम एश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी, ठीक है, मतलब ये गारंटेड मैच्योरिटी बेनिफिट है। ये आपको पॉलिसी में one lakh sixty two thousand nine hundred eighty nine rupees ये आपको फिक्स वैल्यू है। अगर आपका पॉलिसी का प्रीमियम पचास हज़ार रुपये है और अगर आपने दस साल का पॉलिसी लिया है और पेमेंट आपने लिया लिया है, पेमेंट टर्म टर्म आपने लिया है दस साल और पेमेंट टर्म फाइव ईयर्स और पॉलिसी टर्म टेन ईयर्स का ये लेते हैं तो आपको ये गारंटेड बेनिफिट जो मिल रहा है one lakh sixty two thousand rupees के आसपास मिल रहा है, ठीक है। अगर यही एग्जाम्पल के साथ अगर मैं इसको मैं डिलीट करके मैं यहाँ पे पेमेंट जो होता है सेवन अगर मैं चूज़ करूँगा और मेरा पॉलिसी टर्म यहाँ पे चेंज हो जाएगा मिनिमम, हाँ पॉलिसी टर्म सत्रह साल हो जाएगा और अमाउंट सेम ही रहेगा, ठीक है। तो इसमें अगर मैं कैलकुलेट यहाँ पे अगर करता हूँ इस इस एग्जांपल के लिए, तो इसमें मेरा जो गारंटीड Maturity Maturity Benefit वो प्रोवाइड कर रहे हैं, इसमें देखिए इस पर अगर मुझे गारंटीड मैच्योरिटी बेनिफिट मिल रहा है दो लाख पचपन हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये मिल रहा है। तो इसका जो कैलकुलेटर होता है, प्रीमियम कैलकुलेशन बेनिफिट होता है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर लेता हूँ, इससे आप थोड़ा सा कैलकुलेशन करा सकते हैं। अगर इसका प्रीमियम मैं एक लाख रुपए अगर एनुअल करता हूँ यहाँ पे और सेम सत्रह साल ही अगर मैं ये चेंज करके फाइव टाइम्स अगर करूँगा इसको पंद्रह साल का पॉलिसी टर्म, अगर इसको कैलकुलेट अगर मैं करता हूँ, ठीक है, एक लाख रुपए का प्रीमियम है, पाँच साल प्रीमियम पे करना है, पॉलिसी मेरा दस साल का है। तो इसमें जो Guaranteed Benefit वो प्रोवाइड कर रहे हैं, इसमें देखिए Guaranteed Benefit कितना मिल रहा है मुझे, तीन लाख छत्तीस हज़ार। मतलब ये फिक्स वैल्यू होता है, ये कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है, ये होता है जीएमबी वैल्यू। तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, बेसिक ये आप माइंड में रखिए आप कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो और आपको मैं Guaranteed Maturity Benefit कितना मिल रहा है। उसके बाद आते हैं गारंटेड, आपको जो मिल रहा है गारंटेड एडिशन, ये क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। अगर यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो गारंटेड एडिशन यहाँ पे दिया है, ठीक है, अगर आपका पॉलिसी का जो टर्म होता है, अगर मान लीजिए आपने 10 साल का पॉलिसी आपने ख़रीदा है और उसमें एनुअल प्रीमियम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आप पे कर रहे हैं और जो पीपीटी आपका जो होता है प्रीमियम पेमेंट टर्म जो होता है फाइव इयर्स आपने ले लिया है, ठीक है। इसमें देखिए अभी अगर आप जब आप पॉलिसी लेते हो, ठीक है, लेने के बाद आपको जो गारंटी एडिशन दिया जाता है पॉलिसी में, ये बेसिकली आपको हैंड हैंड ओवर नहीं मिलता, यानी कि आपको कैश में पैसा नहीं देते हैं या पे आउट होता नहीं है, यह पैसा पॉलिसी में कैलकुलेट होता रहता है एज ए बोनस, वो कैलकुलेशन हर साल होते रहता है। आप कस्टमर केयर पे या फिर आप पॉलिसी में अगर आपके पास ऐप वगैरह होता है तो आप लॉगिन करके कंटिन्यूसली वो ट्रैक है डिटेल चेक कर सकते हो। मान लीजिए आपने पॉलिसी खरीदा है, फर्स्ट ईयर जब आएगा आपके पॉलिसी का, ठीक है, फर्स्ट ईयर में आठ परसेंट आपके एनुअल प्रीमियम का जो भी आपने प्रीमियम चूज़ को लिया होगा या आपने चूज़ किया होगा, मान लीजिए पचास हज़ार रुपये का, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ एनुअल प्रीमियम, उसका आठ परसेंट, आठ परसेंट जो हो जाएगा चार हज़ार रुपये। तो फर्स्ट पॉलिसी लिए से, फर्स्ट पॉलिसी लेके पाँच साल तक आपको चार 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 हज़ार रुपये ऐड होता रहेगा। आपको कब तक ऐड होगा? एक से पाँच साल तक ऐड होगा। कितना? आठ परसेंट आपके एनुअल प्रीमियम का होगा। जब आपका पॉलिसी सिक्स टू टेन ईयर्स में आ जाएगा, मतलब पाँच साल हो जाएंगे, जब छः साल लग जाएंगे आपको, उस पीरियड में आपका एनुअल प्रीमियम का आठ परसेंट से हट के आपका टेन परसेंट हो जाएगा, जो हो जाएगा पाँच हज़ार रुपये। पहले आपको वन टू फाइव ईयर्स चार चार हज़ार रुपये मिला, उसके बाद छः टू सिक्स टू टेन ईयर्स में आपको टेन टेन परसेंट दिया है। अगर आपका पॉलिसी उससे ज़्यादा है तो ग्यारहवें साल से पंद्रहवें साल तक बारह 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 परसेंट हर साल आपको वो ऐड होता रहेगा आपके पॉलिसी में, वो एक्यूमुलेट होता रहेगा। पहले साल आठ हज़ार, उसके बाद आठ हज़ार, ऐसा ऐड, सॉरी चार हज़ार रुपये आठ परसेंट का, मतलब पचास हज़ार का आठ परसेंट चार हज़ार रुपये होता है, पहले ये साल ऐड हुआ है, ठीक है। उसके इसके लिए समझने के लिए आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं।
वही ऑप्शन यहाँ पे मैंने चूज़ किया, जो ऑप्शन देखिए पीपीटी मेरा पाँच साल का है, पॉलिसी ईयर मेरा दस साल का है और एनुअल प्रीमियम फिफ्टी थाउजेंड ये मेरा थर्टी ईयर्स है, ठीक है। उसमें जी एम वैल्यू आपने कैलकुलेट किया था one lakh sixty eight thousand thirty nine rupees जो यहाँ पे दिए जा रहे हैं, ठीक है। जो गारंटी एडिशन है आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलता है अगर आपका पॉलिसी टेन ईयर्स का है। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एग्जांपल में, यहाँ पे देखिए आपने पॉलिसी का पहले साल का प्रीमियम पे किया, ठीक है, आपको गारंटी एडिशन चार हज़ार रुपये आपके एनुअल प्रीमियम का उन्हें ऐड किया आठ परसेंट, ठीक है। फिर दूसरे साल आपने प्रीमियम पे किया, उसके बाद आपने चार हज़ार रुपये आपको कंपनी ने गारंटेशन दिया है, तो दूसरे साल आपको पहले साल का चार हज़ार, दूसरे साल का चार हज़ार, आठ हज़ार हो जाएगा। ये एक्यूमुलेट होता रहता है। तो ऐसे करते करते फर्स्ट पॉलिसी ले, ले फर्स्ट पॉलिसी ईयर लेके आपको जो है फिफ्थ पॉलिसी ईयर में आपको ऐड हो रहा है आठ परसेंट, ठीक है। तो बीस हज़ार रुपये ऐड हो जाएगा वन से लेके फाइव ईयर्स तक, ठीक है। उसके बाद आपका टेन परसेंट हो जाएगा एनुअल प्रीमियम का, फिफ्टी थाउजेंड का टेन परसेंट कब तक होगा, दस साल तक होगा, ठीक है, यहाँ पे। और पॉलिसी जो ख़त्म हो रहा है पंद्रह साल का, जी यहाँ पे मैंने एग्जांपल बताया आपको, ये पॉलिसी ये पॉलिसी ईयर फिफ्टीन ईयर्स समझ, ठीक है, ठीक है। इस इसमें आपको आएगा ये सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आता है, मतलब total seventy five thousand rupees आपको मिल रहा है फाइव टेन पॉलिसी और पंद्रह साल का पॉलिसी, ठीक है। तो इसमें पचहत्तर हज़ार रुपये आपको मिल रहा है। तो आप इसी को अब एग्जांपल मैंने आपको कैलकुलेटर यहाँ पे बताया है, यहाँ पे इसमें आप जाके पॉलिसी पंद्रह साल या दस साल आप चूज़ कर सकते हो। अगर मैं दस साल चूज़ करता हूँ तो उसमें यहाँ पे जो बेनिफिट्स दिए जाते हैं, दस साल में भी अलग अलग बेनिफिट्स मिलते हैं। आ, आपको यहाँ पे देख पाएंगे आप, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ठीक है, पॉलिसी दस साल के, लेकिन गारंटीड एडिशन आपको उतना ही मिल रहा है, लेकिन सिर्फ दस साल तक मिलेगा, यानी कि फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। जितने साल का पॉलिसी ज़्यादा लेंगे उतने साल तक आपको गारंटीशन, जितने साल तक का जितना पॉलिसी जितने साल का लेंगे उतने साल तक आपको ये गारंटीशन ऐड होता है। वैसे भी आप अगर आप क्रॉस कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कहाँ गया है। वैसे अगर आपका पेमेंट टर्म दस साल का है तो आपको टेन परसेंट आएगा वन टू फाइव ईयर्स में, उसके बाद सिक्स टू टेन ईयर्स में ट्वेल्व परसेंट आएगा। ये आपको अक्यूमुलेट होके आपके पॉलिसी में ऐड होता रहता है, आप कॉल करके कंफर्म कर सकते हो, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर आपका प्रीमियम मंथली बेसिस पे है, ठीक है, तो फिर आपको वन बाय ट्वेल्थ हो जाएगा, ट्वेल्व टाइम्स हो जाएगा, मतलब चार हज़ार साल का मिल रहा है ना, उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर, ट्वेल्व करेंगे और मंथली बेसिस के ऊपर आपको वो ऐड करते रहेंगे। क्वार्टरली पॉइंट फाइव टाइम्स रहता है, तो ऐसा कैलकुलेशन आप कर सकते हैं।
अभी हम बात करने वाले हैं वेस्टेज रिवर्सरी बोनस के बारे में। ये बोनस पॉलिसी में किस प्रकार आपको दिया जाता है। बेसिकली रिवर्सरी बोनस आपको एस्टिमेट वैल्यू दिया जाता है, ये आप देख पा रहे हैं जो रिवर्सरी बोनस यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड दिया है, अगर एट परसेंट का रिटर्न्स दिया जाता है तो ये एस्टिमेट वैल्यू है, कोई भी फिक्स वैल्यू नहीं मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे आप चेक पा, पा चेक चेक कर पा रहे होंगे, ठीक है। रिवर्सल बोनस आपको ऐड होता रहे यहाँ पे, तो ऐसा कुछ बेसिक कैलकुलेशन नहीं है कि आपको इतना ही पैसा आपको मिलना चाहिए। ये एस्टिमेटेड है, ये कंपनी आपको दे सकती है या नहीं भी दे सकती है, ये कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप ये future perfect policy का रिवर्सरी बोनस अगर आप देखना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, ICICI Pru life website open कर सकते हैं आप, ठीक है, ICICI Pru life. और यहाँ पे सबसे यहाँ पे होम पेज पे आइए, सबसे नीचे यहाँ पे आप आते हैं ना, यहाँ पे बोनसेस करके एक ऑप्शन आता है, कॉलम आएगा बोनस। एक मिनट मैं सर्च करता हूँ बोनसेस, ठीक है, सॉरी, यहाँ पे बोनस डिक्लेरेशन करके कॉलम आएगा, बोनस डिक्लेरेशन। तो यहाँ पे देख कर देख पा रहे हैं reversionary bonuses for the life insurance policy. तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिए आपका पॉलिसी कहाँ पे है, कैश एडवांटेज, ठीक है, सेविंग सुरक्षा, ये future perfect. ये future perfect policy recently launch हुआ है 2017 में, तो तब से वो रिवर्स बोनस ऐड कर रहे हैं यहाँ पे दो परसेंट, ठीक है, 2017 में दिया था, 2018 में 2.25 परसेंट दिया है, two point two five percent, two point two, मतलब ये आपका 2.25% का ये ऐड हो रहा है एवरेज वैल्यू, ये आगे चेंज भी हो सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली टू दो से लेके तीन परसेंट के अंदर आपको ये दिया जाता है। ये परसेंटेज किसके ऊपर दिया जाता है, आपके जीएमबी वैल्यू के ऊपर, जो आपका गारंटेड होता है वैल्यू होता है, जीएमबी वैल्यू जो फिक्स वैल्यू मिलता है ना, उसके ऊपर परसेंटेज होता है, ठीक है। आप ये one lakh sixty eight thousand rupees है ना, इसका आपको दो परसेंट एक साल मिला, फिर दूसरे साल आपको 2018 में इतना मिला, 2019 में मिला, अभी 2022 का है, फिर 2023 आएगा तब वो two point two five percent देंगे, फिर 2024 आएंगे, तो हर साल वो आपको ऐड करते हैं। जब फाइनेंशियल फाइनेंशियल ईयर जब एंड होता है ना, वो तब आप वो आपके पॉलिसी में ऐड किया जाएगा। ये बोनस अलग कैलकुलेशन होता रहता है और आपका Guaranteed Addition जो होता है ये आपका जी ए, ये भी अलग कैलकुलेशन होता है, ये अलग वैल्यू रहेगा, ये अलग वैल्यू रहता और, और ये आपका रिवर्सरी बोनस है, ये भी अलग वैल्यू रहता है। ये आपका परसेंटेज होता है बेसिकली। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आपको पॉलिसी जब चल रही है ना आपकी, तब आपको ये रिवर्सरी बोनस दिया जाता है। ये रिवर्सरी बोनस आपको ये मिल रहा है। तो जब पॉलिसी आपका, और एक बात करते हैं इसके बारे में, रिवर्सरी बोनस ख़त्म होने के बाद आपको इफ़ एनी, ठीक है, ऐसा अगर है तो देंगे, नहीं तो नहीं, एक साल दिया है आपको, दूसरे साल देंगे नहीं देंगे गारंटी नहीं है, फिर चौथे साल वो दे सकते हैं, तो वो डिपेंड टू डिपेंड। अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं यहाँ पे, सारे साल उन्होंने अभी तक कंटिन्यू ईयर दिए, दो हो सकते हैं दो हज़ार तेईस में वो ऐड नहीं करेंगे, डायरेक्ट 2024 को दे सकते हैं, ये कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है।
तो यहाँ पे आप अगर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, Terminal bonus, Terminal bonus भी पॉलिसी में दिया जाता है, लेकिन आपके Terminal bonus कैलकुलेट जब कर रहे हैं तो जब आप यहाँ पे आएंगे इसी में बोनस कॉलम कॉलम में पॉलिसी में तो Terminal bonus दिया नहीं होता है कि आपको कितना पैसा दिया जाता है, ठीक है। रिवर्सरी बोनस है ये, यहाँ पे अलग अलग पॉलिसी के लिए I P smart kit policy के लिए कितना परसेंटेज है ये अलग अलग है। Reversionary bonus okay for whole life, whole life के लिए है। यहाँ पे Terminal bonus दे सकते हैं, हर फाइनेंशियल ईयर में चेंज होता रहता है। ये ICICI ये नहीं है, ठीक है। Terminal bonus फॉर ये ये सेवन इन प्रोटेक्ट सीरीज पॉलिसी में कितना परसेंटेज दिया जाता है, ठीक है। होल लाइफ, होल लाइफ आपका यहाँ पे future perfect policy तो अवेलेबल नहीं है शायद, क्योंकि अभी तक कोई भी पॉलिसी मैच्योरिटी हुआ नहीं है, ठीक है, कंप्लीट हुआ नहीं है, तो उन्होंने कोई Terminal bonus अभी तक ऐड नहीं किया होगा। तो यहाँ पे आ, इसमें कोई Terminal bonus ऐड नहीं है, लेकिन अगर हो भी जाता है तो मैं आपको बेसिक कैलकुलेशन बता देता हूँ कुछ। आप actually terminal bonus as a one time होता है आपके सम एश्योर्ड के ऊपर, तो ये हो सकता है बीस परसेंट हो सकता है, टेन परसेंट हो सकता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं प्रोडक्ट दो हज़ार future perfect, एक मिनट मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है सर। यहाँ पे देखिए ये और एक रिवर्सरी बोनस होता है, ठीक है, ये भी आपको यहाँ पे से ये Terminal bonus आप बोल सकते हो इसको। ये ट्वेंटी परसेंट या टेन परसेंट ये डिपेंड करता है पॉलिसी आप कितने साल का है, ठीक है। ये ऑन the sum assured पे होता है। तो यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट कर पा रहे हैं रिवर्सरी बोनस ये एक हो गया और आपका Terminal bonus हो गया। तो अगर आप एग्जांपल देख पा रहे होंगे यहाँ पे, जैसे यहाँ पे बताया है यहाँ पे मैंने, ये देखिए Terminal bonus यहाँ पे सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़, अगर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट फोर परसेंट है, अगर आठ परसेंट है तो आपका Terminal bonus इतना, ये आपका इतना नहीं मिलेगा, बीस चालीस या पच्चीस हज़ार या साठ हज़ार के आसपास मिलता है अगर आपका प्रीमियम पाँच पचास हज़ार रुपये है, तो ये आपके ऑन सम एश्योर्ड पे दिया जाता है। अगर आपको फिर भी कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं Terminal bonus अलग अलग पॉलिसी के लिए दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार अठारह में, अभी दो हज़ार उन्नीस बाईस चल रहा है, ठीक है। तो दो हज़ार इक्कीस देखिए यहाँ पे दो हज़ार, ठीक है, बाईस Terminal bonus, Terminal bonus यहाँ पे टेन परसेंट, जिसका पॉलिसी टर्म जो दस साल है, ग्यारह से पंद्रह साल है, इसका थर्टी परसेंट। तो आपका future perfect जो पॉलिसी का अभी तक Terminal bonus डिक्लेयर नहीं हुआ है, लेकिन हो भी जाएगा तो यहाँ पे आप राउंड फिगर आप दे सकते हैं। अगर आप दस साल का पॉलिसी है तो दस से लेके पंद्रह परसेंट एक एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर आपका पॉलिसी पंद्रह साल से ज़्यादा, पंद्रह हज़ार ती ट्वेंटी फाइव या थर्टी के बीच में आपको मिलता है ये Terminal bonus आपके ऑन the sum assured. अगर सम एश्योर्ड आपका पाँच लाख है उसका थर्टी परसेंट आपको मिल जाएगा। कब मिलेगा? जब आपका पॉलिसी एक्सपायर हो जाएगा, एज ए वन टाइम मिलता है।
अभी आपने इस पॉलिसी में जो की फीचर्स या गारंटेड बेनिफिट है ये सारे कवर किए हैं। Flexibility of choosing your premium ये भी हो गया आपका, प्रोटेक्शन भी हो गया, टैक्स बेनिफिट मैंने आपको बता दिया है और पॉलिसी में लिमिटेड पेमेंट और प्रीमियम टर्म कितना चूज़ करना है वो भी बता दिया हूँ। डेथ बेनिफिट यानी कि आपका लाइफ कवर, अगर आप इसमें ये आपको या ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हायर ऑफ सम एश्योर्ड जो होता है आपके एनुअल प्रीमियम का जो भी टेन टाइम्स रहता है ना, वही आपका सम एश्योर्ड वो देते हैं। अगर पचास हज़ार का प्रीमियम है तो उसका टेन टाइम्स यानी पाँच लाख रुपए का सम एश्योर्ड वो आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो जो भी एनुअल प्रीमियम होगा उसका टेन टाइम आपको सम एश्योर्ड मिलता है। सम एश्योर्ड ऑन डेथ अगर कुछ हो जाएगा तो डेथ अमाउंट मिल जाएगा या फिर बोनस मिला के आपका जो बेनिफिट ऐड हुआ है वो मिलते हैं। बोनस आपको नहीं देंगे, सम एश्योर्ड देंगे या फिर बोनस और आपका प्रीमियम जितना हुआ है वो देंगे, जो भी जो ज़्यादा रहता है। तो इस केस में आपका जो टेन टाइम्स एनुअल प्रीमियम रहता है ना वही ज़्यादा होता है, ठीक है। और उसके बाद मैच्योरिटी बेनिफिट, जैसे मैंने आपको बताया मैच्योरिटी में बेनिफिट इसमें आपको दिए जा रहा है, guaranteed maturity benefit fix value होता है, ये ये एक अमाउंट हो गए, ये एक अमाउंट हो गई। दूसरी अमाउंट Guaranteed एडिशन वो भी हमने आपके कवर कर लिया। उसके बाद आपको मिल रहा है रिवर्सरी बोनस, ठीक है। रिवर्सरी बोनस आप वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो, उसका लिंक मैं आपको दे देता हूँ नीचे। और आपका Terminal bonus मतलब एक चीज़, दो, तीन और ये रहा चार, ये चार बेनिफिट अमाउंट कैलकुलेट करके आपको एक लमसम वैल्यू मैच्योर टाइम पे दिया जाता है। उसके बाद क्या है Guaranteed एडिशन, ये कवर होगा आपका। ये सरेंडर वैल्यू, अगर आपका पॉलिसी लेने के बाद अगर किसी कारण की वजह से आपका पॉलिसी कैंसिल करना चाहते हैं तो मिनिमम दो साल का प्रीमियम आपको पे करना ज़रूरी है। पहले साल का पे कर दिया आपने और समझ लीजिए आपके साथ कुछ फ्रॉड हुआ है कि एडवाइज़र ने आपको बताया डिटेल्स लेकिन आपने कोई कंप्लेंट की नहीं है, जो फ्लू पीरियड का टाइम होता है थर्टी डेज़ में अगर डाला नहीं है और आपको पता भी है कि आपने डाल दिया कि सेकंड ईयर में आपको पैसा नहीं है आपके पास, अगर आप फ्यूचर में नहीं देना चाहते तो आपका जो भी पैसा पे किया पहले साल का पचास हज़ार रुपये पे किया होगा वो नॉन रिफंडेबल है, वो आपका पैसा रिफंड नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आपको और एक प्रीमियम पे करना पड़ेगा सेकेंड ईयर्स का, यानी कि आप एक लाख पे करेंगे, फर्स्ट ईयर का एक लाख पचास हज़ार रुपये, दूसरे साल का पचास हज़ार रुपये, यानी कि एक लाख रुपये आपको मिलेगा। एक लाख आपको पे करने के बाद आपको वापस कितना मिलेगा सरेंडर के लिए, आपको ज़्यादा अमाउंट नहीं मिलेगा, उसमें आपको कुछ सेवेंटी परसेंट या सिक्सटी परसेंट ही मिलता है। मान लीजिए अगर एक लाख पे किया है, चालीस या पचास हज़ार रुपये आपको मिलेगा, फिफ्टी परसेंट तो चला जाए, सिक्सटी या सेवेंटी परसेंट ही चला जाता है। तो सरेंडर करने के लिए अगर आप पॉलिसी एनरोल करा रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं आप पॉलिसी लेंगे बाद में अगर कैंसिल करना चाहते हैं तो आप ये पॉलिसी मत लीजिएगा, क्योंकि ट्रेडिशनल पॉलिसी है, इसमें कैंसिलेशन में बहुत चार्जेस कटते हैं, ठीक है। मार्केट पॉलिसी में जैसे कि पाँच साल का लॉकिंग पीरियड होता है, बट इसमें कैसा होता है लॉकिंग पीरियड कम है लेकिन आपको पैसा बहुत कम ज़्यादा मिलेगा। लेकिन मार्केटेड पॉलिसी में क्या है, जैसा मार्केट रहेगा वो आपका फंड वैल्यू देंगे, कोई चार्ज नहीं कटता है, कोई चार्ज होता ही नहीं है उसमें। लेकिन पाँच साल के बाद आपको पैसा जो भी आपका रहेगा मार्केट वैल्यू वो आपको हंड्रेड परसेंट दे देते हैं, ठीक है। तो सरेंडर ये इतना ध्यान लीजिए, मिनिमम दो साल पे करना ही है, ठीक है। क्या कभी कभी क्या होता है, एडवाइज़र गलत डिटेल्स बता के या आपके किसी को कुछ भी जानकारी दे के बेचते हैं ना, उसी के लिए मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ को कोई भी आपको गलत डिटेल्स ना बताए, ठीक है। सरेंडर के लिए ये होगा, ठीक है। उसके बाद आपका कवर करेंगे पेड अप वैल्यू। आप उसके बाद आपका जो दो साल से ज़्यादा आप दो साल पे किया, तीसरे साल पे नहीं किया है तो आपका सारा बेनिफिट कम हो जाएगा, ठीक है। मतलब पेड अप सम इंश्योर्ड कि टोटल जितना आपने पे किया है उतने आपका पेड अप सम इंश्योर्ड और वैल्यू हो जाएगा। वो फ्यूचर के कोई भी बेनिफिट्स आपको ऐड नहीं करते हैं। मान लीजिए आपने पॉलिसी लिया है दस साल का, पंद्रह साल का पॉलिसी लिया है और आपको प्रीमियम सिर्फ पाँच साल पे करना है, आपने दो साल का पे कर दिया, उसके बाद आपके पास पैसे नहीं है, आपको लग रहा है कि भाई एक साल तो पे कर दिया, दूसरे साल भी पे कर दिया, कैंसिल करेंगे तो आपको सिर्फ चालीस हज़ार मिल रहा है, साठ हज़ार का लॉस। तो आप क्या करेंगे, छोड़ देंगे उसी पॉलिसी को, वैसे ही छोड़ देंगे आप, पंद्रह साल के लिए वैसे ही छोड़ देंगे आप। जब जब पंद्रह साल तब आपका पॉलिसी क्या होगा, दो साल के बाद आपका पॉलिसी हो जाएगा पेड अप में, पेड अप हो जाएगा। दो साल में जो भी रिवर्सरी बोनस और जो आपको बेनिफिट आया गारंटी एडिशन दो साल में ऐड किया है वही आपको देंगे पॉलिसी में, और प्लस आपका जो अमाउंट पेड किया है वन लाख रुपीज़, उसका पेड अप वैल्यू हो जाएगा आपका कुछ सत्तर हज़ार रुपये कुछ हो जाएगा आपका, सत्तर या अस्सी हज़ार रुपये हो जाएगा और आपका कुछ बोनस हो जाएगा। तो पंद्रह साल के बाद आपने जितना पे किया, समझिए एक लाख पे किया ना, पंद्रह साल के बाद आपको एटलीस्ट एक लाख रुपए या फिर एक लाख दस हज़ार रुपये मिल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा आपको बाद में, अगर ऐसे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद रिवाइवल पॉलिसी, अगर आप पॉलिसी को रिवाइव करना चाहते हैं तो जहाँ से आप पॉलिसी रिवाइव करना चाहते हैं, फाइव इयर्स का मिनिमम रिवाइवल पीरियड है। मान लीजिए आपने दो साल का पे कर दिया, दूसरे साल पे नहीं किया, तीसरे साल भी पे नहीं किया है, चौथे साल भी पे नहीं किया, ठीक है, दो साल पे कर दिया ना, तीसरा साल चौथा साल दो साल पे नहीं किया, दो साल पे किया, बाद के दो साल पे नहीं किया, तीसरे साल में आप आएंगे तो उसको दो साल का जो ड्यू अमाउंट बचा है वो पूरा पे करके रिन्यू कर सकते हो, ठीक है। और उसमें सारे बेनिफिट आपको रिवर्स हो जाएंगे, सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, बोनस वगैरह सब कुछ आपको दिया जाएगा, लेकिन आपको लेट पेमेंट के साथ आपको पॉलिसी को रिवाइव करनी होती है। लेकिन रिवाइव करने का मैक्सिमम टाइम है, जहाँ से आपने प्रीमियम पे करना छोड़ दिया है वहाँ से पाँच साल के अंदर आपको पॉलिसी को रिवाइव करना होता है। उसके बाद तो पॉलिसी आपका टर्मिनेट हो जाए, अगर आपने एक साल का पे किया, पाँच साल तक आपने पॉलिसी चालू ही नहीं किया तो फोरक्लोज हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, कुछ भी रिफंड नहीं मिलेगा। दो साल का पे किया लेकिन पाँच साल के अंदर आप उसको चालू करा सकते हो, लेकिन पाँच साल से ज़्यादा हो गया तो चालू नहीं करा सकते हो उसको। आप कितना भी पैसा दीजिए चालू नहीं होगा, वो वैसा ही पॉलिसी कम बेनिफिट के साथ वो चलने वाला है, ठीक है।
इलस्ट्रेशन मैंने आपको बता दिया, अगर आप यहाँ पे कैंसिलेशन करते हो, यहाँ पे देखिए ये पॉलिसी यहाँ पे एग्जांपल पंद्रह साल का पॉलिसी है, पाँच साल पहले पे करना है, पचास हज़ार रुपये का एनुअल प्रीमियम आ रहा है, ठीक है। और मेरी एज है थर्टी ईयर्स, ठीक है। इसमें देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे अगर आपने प्रीमियम पे किया पहले साल ये पचास हज़ार पे किया है, ठीक है, आपको ये चार हज़ार रुपये का बोनस आएगा। दूसरा अमाउंट भी पे किया आपने, ठीक है, एक लाख पे यहाँ पे हो गया पचास हज़ार, दूसरे साल का प्रीमियम पचास हज़ार, एक लाख हो गया प्रीमियम आपका, और आपको बोनस जो अक्यूमुलेटेड गारंटी गारंटी एडिशन जो दिया है ये आठ हज़ार रुपये, एक लाख आठ हज़ार आपका वैल्यू हो गया, लेकिन आप कैंसिल कर रहे हैं तो आपको सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड ही मिल रहा है, ठीक है। मतलब कोई अमाउंट क्या आप थर्टी फाइव थाउजेंड कौन कैंसिल करेगा, तो आप ऐसे ही छोड़ देंगे पॉलिसी को, ठीक है, और ऐसे चलाएंगे तो आप कितना मिलेगा, एक लाख आठ हज़ार रुपये आपके पॉलिसी का वैल्यू है। अगर आपका पॉलिसी यहाँ पे पेड अप, तो यहाँ पे कोई कैलकुलेशन दिया नहीं है पेड अप का, लेकिन आपको वही मिलेगा, एक लाख आठ, एक लाख आठ हज़ार या एक लाख ही आपको मिलेगा, उतने ज़्यादा अमाउंट नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो ये इलिस्ट्रेशन मैंने आपको बता दिया हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या कवर करना है, बेनिफिट्स ये भी हो गया है। लोन इस पॉलिसी पे आप ले सकते हो, जो सरेंडर वैल्यू होता है, जैसे मैंने आपको बताया, अगर किसी कारण की वजह से आप लोन लेना चाहते हो, मान लीजिए दूसरे साल का पे किया प्रीमियम अपने और थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको सरेंडर वैल्यू आता है, लेकिन इसका अस्सी परसेंट आपको वो लोन देते हैं, उसके लिए भी आपको इंटरेस्ट लगेगा और आपको वापस करना पड़ेगा। इंटरेस्ट कम रहता है, लेकिन थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का एटी परसेंट मिलेगा। अगर आप तीन साल का प्रीमियम पे कर दिया है तो फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ सरेंडर वैल्यू होता है, उसका अस्सी परसेंट आपको इसमें लोन मिलता है और लोन आपको वापस करना होता है। सुसाइड इस पॉलिसी में ट्वेल्व मंथ्स के लिए कवर नहीं होता है। आप पॉलिसी रिवाइव करते हैं या फिर पॉलिसी आप लेते हैं, वहाँ से बारह महीने से अंदर सुसाइड आता है तो आपने जितना प्रीमियम पे किया उसका अस्सी परसेंट आपका प्रीमियम जितना पे किया अस्सी परसेंट प्रीमियम रिफंड करते हैं। सुसाइड अगर आप होता है तो वो क्लॉज चेक करते हैं, पहले बारह महीने में तो होता नहीं, रिवाइवल पीरियड या पॉलिसी लेने के लेने के बाद तो सुसाइड इसमें कवर नहीं। फ्यूल पीरियड में क्या होता है, मतलब फ्यूल पीरियड अगर आप पॉलिसी आज परचेज किया, आपके पास ऐसे डॉक्यूमेंट्स आ जाएगा, ठीक है, ये डॉक्यूमेंट्स आएगा, एडवाइजर आपको कुछ अलग अलग चीज़ें बताता है, आपने बता, मान लीजिए एडवाइजर ने आपको ये चीज़ें बताई है, समझो आपको इतना मिलेगा सर, आपने पाँच लाख का सम इंश्योर्ड है, जी एम वैल्यू है, इसके ये एस्टिमेट वैल्यू है, ठीक है, ये सिर्फ एस्टिमेट वैल्यू है। जब आप पॉलिसी आप लेने के बाद आपको एक करेक्ट वैल्यू आ जाएगा, उसके हिसाब से अगर ये कैलकुलेशन मैच नहीं कर रहा है, अब इसमें देखिए पॉलिसी मैच्योरिटी चार लाख बहत्तर हज़ार मिल रहा है, लेकिन अब ओरिजिनल पॉलिसी आपके पास आएगा ना, तब आपको यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो चार लाख दस हज़ार ही मिल रहा है या चार लाख के आपको दे रहे हैं। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, पॉलिसी डॉक्यूमेंट मिलने के बाद विद इन थर्टी डेज़ के अंदर आप ऑनलाइन रिक्वेस्ट या ब्रांच में जाके आप पॉलिसी को कैंसिल करा सकते हो।
और इसमें अबाउट ICICI prudential अभी तो इस पॉलिसी में जो भी बेनिफिट की चीज़ें मैं सारे कवर कर रही हूँ। अगर आप पॉलिसी परचेस करना चाहते हैं तो वही ध्यान में रखिए, अगर आप लॉन्ग टर्म चला रहे हैं तभी आप परचेस कीजिए। तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे प्लीज़ बताइए कि आपको ये वीडियो आपका अगर अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हो। अगर कमेंट्स बॉक्स में बताइए अगर आप पॉलिसी परचेस करना चाहते हो या इसके अलावा कोई और पॉलिसी अगर आपने डिसाइड किया होगा तो कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ कमेंट कीजिए। तो इस चैनल में आपको इस प्रकार के अलग अलग इन्वेस्टमेंट प्लान्स में लेके आता हूँ। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.